नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने Quarter3 रिजल्ट की सीरीज चलते है उसके अंदर जियोजित फाइनेंस लिमिटेड का Quarter3 का रिजल्ट आया था सैटरडे के दिन 29 तारीख को, आज है 30 तारीख और रात के ग्यारह बज के बीस मिनट और कल मार्केट जब ओपन होगा सुबह तो इसमें तेज़ी देखने को मिली। तेज़ी की वजह इसका Quarter3 का रिजल्ट, क्योंकि इसका रिजल्ट के अंदर इंपैक्ट जो देखने को मिला उसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू करेंगे। अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए मैं Quarter3 के रिजल्ट अपडेट देता हूँ, आप लोगों को ओवरव्यू देता हूँ कि ये रिजल्ट के अकॉर्डिंग आगे का शेयर पैटर्न कैसा रहने वाला, ट्रेडिंग पैटर्न कैसे रहने वाला। मैं प्रॉपर एनालाइज करके नहीं देता हूँ क्योंकि एक रिजल्ट को एनालाइज करने में कम से कम एक घंटा लग जाता है। तो हमारा क्या है उद्देश्य कि आप लोग बस शॉर्ट वीडियो देखते हैं कि 8 से 10 मिनट के वीडियो के अंदर जितना हो सका हम उतना कवर कर पाते हैं, अपनी कोशिश पूरी करते हैं कि आपको डीपली डीप नॉलेज दे सकें और जो आपके यूज़फुल हो वो नॉलेज प्रॉपर तरीके से हम आप तक डिलीवर कर सकें। तो बेसिकली हमारा पर्पस यही होता है और कुछ नहीं होता। तो प्लीज़ इसका ओवरव्यू जब समझ के बस आपको एक्सप्लेन किया जाता है शेयर आगे के ट्रेड, आगे शेयर का मूवमेंट कैसे रहने वाला है, गिरेगा बढ़ेगा, कितने समय तक होल्ड करना, चार्ट के अकॉर्डिंग भी थोड़ा बहुत आपको अपडेट दिया जाता है। ये Quarter3 की कॉल्स होती हैं। बाकी जो मैं कॉल्स देता हूँ उसके अंदर आपको एनालाइज करके बताता हूँ, चार्ट के अकॉर्डिंग भी बताता हूँ और न्यूज़ के व्यूज़ के अकॉर्डिंग बताता हूँ कि कितना गिरेगा कितना बढ़ेगा उसके अकॉर्डिंग। क्योंकि मेरा मानना है कि जो भी अपने इस चैनल के साथ जुड़ रहा है उस व्यक्ति उस व्यक्ति का किसी भी तरह का लॉस ना हो, वो हर व्यक्ति का प्रॉफिट मेकिंग रहे। और हम लोग शॉर्ट टर्म कॉल देते हैं, यानी 10 से 15 दिन की या 3 से 4 दिन की हमारे जो टारगेट है वो डेफिनेटली हिट होता है। अभी तक 90% हमारी कॉल्स है वो हिट हुई हैं अभी तक। चलिए बात करते हैं जियोजित फाइनेंस लिमिटेड का। तो बेसिकली ब्रोकिंग के सेक्टर में कंपनी है, तो बेसिकली कंपनी के अंदर पहले भी हमने कॉल्स दिया था, तो जब भी हमारा सेकंड टारगेट हिट, हिट होने के बाद उसमें अच्छे खासे प्रॉफिट बुकिंग, बट यहाँ से अब मुझे लगता है फिर से तेजी देखने को मिलेगी। तेजी की वजह से Quarter3 का रिजल्ट। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए सब ब्रोकिंग के अंदर जितनी भी कंपनी सबके रिजल्ट अच्छे देखने को मिल रहे हैं और रिजल्ट मिले जुले मिल रहे हैं, ना तो गिरते हुए मिल रहे हैं ना तो ज़्यादा डाउनफॉल देखना, थोड़ा अगर कम बढ़ते देखने को मिल रहा है। तो जियोजित भी एक फाइनेंस सर्विस फाइनेंशियल के अंदर है, N B S, N B F C का कंपनी का शेयर है, तो बेसिकली कंपनी NBFC के अंदर है और ये भी लोग सब ब्रोकिंग के अंदर है, ब्रोकिंग के अंदर ये लोग कंपनी है, ठीक है ना। तो ब्रोकिंग सेक्टर की सारी कंपनियों के अंदर तेजी देखने को मिली। तेजी की वजह क्योंकि देखिए हर कोई एक, हर कोई आज मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता है, तो इन्वेस्ट करने के लिए एक ब्रोकर अकाउंट होना बहुत जरूरी है, एक डीमैट अकाउंट होना बहुत जरूरी है। जो जो कंपनीज डीमैट अकाउंट के अंदर वर्किंग कर रही है उनको डेफिनेटली ग्रोथ देखने वाली है, जिसलिए सी डी एस एल और बी, Bse इन सब के शेयरों के मूवमेंट ऊपर ऑटोमेटिक आपको अप ट्रेंडिंग एकदम देखने को मिल रहे हैं। चलिए बात करते हैं जियोजित फाइनेंस लिमिटेड का। तो इसका Quarter3 का रिजल्ट आया था उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली इसका Quarter3 का रिजल्ट सैटरडे के दिन आया था, मार्केट ऑफ थी उस दिन। तो इसके अंदर रिजल्ट जो है इनकी, इनकी जो अर्निंग है वो लैक्स के अंदर आई है। तो इस मान अपना मोटा मोटा ओवरव्यू रहने वाला है, डीप एनालाइज नहीं है ये, तो प्लीज़ हाँ। तो इसका टोटल रेवेन्यू आया था ऑपरेशन, बाकी अदर रेवेन्यू देखिए इंटरेस्ट ऑफ इनकम इनकी बढ़ गई है इस क्वार्टर में। देखिए सबसे ज़्यादा इजाफा देखने को मिला रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है ना।
इनकी अर्निंग्स कमीशन फीस इसके अंदर भी बड़ा देखने को मिली है, इंटरेस्ट भी देखिए इनका बढ़ के देखने को मिल रहा है, फीस भी और सेल्स ऑफ सर्विस भी इनकी बड़ा देखने को मिली है। तो टोटल इस क्वार्टर में सेल हुई है इनकी बारह हज़ार नौ सौ सत्तावन लाख की, बारह हज़ार नौ सौ सत्तावन लाख की। लास्ट क्वार्टर में सेल थी ती बारह हज़ार सात सौ चौबीस, सात सौ चौबीस लाख की। लास्ट ईयर थी दस हज़ार चार सौ साठ। तो आप देखेंगे तो ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो आपको अच्छा खासा बड़ा देखने को मिल, ईयर ईयर वाइज आपको अच्छा खासा बड़ा देखने को मिला है, यानी दस साढ़े दस हज़ार से सीधा मोटा मोटा तेरह हज़ार मान लीजिए, देखिए बारह हज़ार नौ सौ सत्तावन है तो साढ़े नौ बारह हज़ार नौ सौ पचास, तो मोटा मोटा फर्क देखने को मिला दस हज़ार से सीधा। और देखिए क्वार्टर क्वार्टर भी थोड़ा बहुत बड़ा देखने को मिल रहा है, यानी बारह हज़ार सात सौ चौबीस से बढ़ के हुई है बारह हज़ार नौ सौ पचास। तो ईयर ईयर में क्वार्टर क्वार्टर भी सेल में अच्छा खासा बढ़त देखने को मिल रहा है। अब एक्सपेंस की बात करेंगे, इस क्वार्टर में एक्सपेंस सात हज़ार सात सौ तिरालीस, लास्ट क्वार्टर में सात सौ चालीस और लास्ट ईयर था छः सौ तीन सौ छः हज़ार तीन सौ सत्तानवे। तो ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर भी बढ़त देखने को मिल रही है। अब इस क्वार्टर के ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको पाँच हज़ार दो सौ चौदह लाख का, लास्ट क्वार्टर में था पाँच हज़ार तीन सौ सत्रह लाख का और लास्ट ईयर था चार हज़ार तिरसठ। तो आप देखेंगे ईयर ईयर तो बड़ा देखने को मिल रही है हमारे को, बट क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा डाउनफॉल मिल रहा है, ज़्यादा नहीं। देखिए इस क्वार्टर में बारह पाँच हज़ार दो सौ चौदह है तो लास्ट क्वार्टर में थे पाँच हज़ार तीन सौ सत्रह, यानी कि थोड़ा सा डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है, ज़्यादा बड़ा डिफरेंशियल नहीं है प्रॉफिट के अंदर। बाकी ईयर ईयर अच्छा खासा डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है, एक पूरा बारह सौ रुपये बारह सौ लाख का डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है ऑपरेशन प्रॉफिट में। अब नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट निकल के आया इनको तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर, तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर लाख का। लास्ट क्वार्टर में था चार हज़ार सैंतालीस लाख का, लास्ट ईयर था तीन हज़ार एक सौ उनचास लाख का। तो ईयर ईयर देखिए ईयर ईयर अच्छी खासी बढ़ा देखने वाले, तीन हज़ार एक सौ उनचास से बढ़ के तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर लाख हुआ है और लास्ट क्वार्टर था चार हज़ार सैंतालीस, वो बढ़ के हुआ तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर। तो ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर में भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है हमारे को ऑपरेशन प्रॉफिट में, ईयर ईयर बढ़ा था और क्वार्टर क्वार्टर में थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अब ईपीएस की अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर है one point sixty three, last quarter में तो one point sixty six, last year थी वन पॉइंट ट्वेंटी एट। तो ईयर ईयर अच्छा सा बड़ा देखने को मिला, बट थोड़ा सा डिफरेंस मैंने बताया ना, ज़्यादा बढ़त नहीं है ना ज़्यादा गिरावट है आपको क्वार्टर क्वार्टर वाई में, और बाकी बढ़त अच्छी थोड़ी बहुत बढ़त देखने को मिली हमें ईयर ईयर, बट बाकी रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, मेंटेन रखी है कंपनी ने, अपने सेल में इजाफा देखने को मिला है, प्रॉफिट में थोड़ा सा ऊपर नीचे, बाकी कंपनी का रिजल्ट अच्छा है काफ़ी, और रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको मंडे के यानी कल के दिन देखने को मिलेगा। लाइबिलिटीज़ भी इनकी ज़्यादा नहीं बढ़ी है इस क्वार्टर में, तो मॉरल द शेयर के जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, तो थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला हमारे को बस quarter quarter by year year by बढ़ाते देखने को मिल रही है कंपनी के, ठीक है, रेवेन्यू हर चीज़ में। देखिए geojit financial service limited के अंदर इसका मार्केट कैप है एक हज़ार नौ सौ बावन करोड़ रुपए का, स्टॉक पी चल रहा बारह पॉइंट एट का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा ट्वेंटी नाइन परसेंट का, बुक वैल्यू ट्वेंटी सिक्स का है और रिटर्न ऑफ इक्विटी twenty four twenty two point four percent का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया फोर पॉइंट ट्वेंटी एट परसेंट और फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है।
देखिए कंपनी ने डिविडेंड अच्छा दिया, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे थे, कंपनी की कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ भी अच्छी है, 26% पे है और कंपनी ने अपना डिविडेंड भी मेंटेन रखा, eighty two percent point thirty percent maintain भी रखा है, तो ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। देखिए रिजल्ट तो अच्छा है, अब रिजल्ट का इम्पैक्ट देखिए इसका देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग डिक्रीज करी है इस क्वार्टर में। देखिए लास्ट क्वार्टर में थी 62.11, वो घट गई है sixty two point sixty two point zero five और एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है लास्ट क्वार्टर में 1.56 थी, वो बढ़ के हुई 1.95 और पब्लिक की होल्डिंग इस बार घटी है, यानी कि लास्ट क्वार्टर में 36.33 थी, वो घट के हुए 36। तो आप देखेंगे इसमें एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, प्रमोटर ने थोड़ी सी प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग घटाई था, बट एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो मॉरल द स्टोरी इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो अल्टीमेट देखने को मिल रहा है। रिजल्ट का इंपैक्ट ना तो ज़्यादा गिरा है ना ज़्यादा बड़ा देखने को मिली है, मिला जुला रिजल्ट मिलने देखने को मिला। रिजल्ट का इंपैक्ट आपको मंडे के दिन देखने को मिलेगा। मंडे के दिन कैसे रहने वाला है इसका आगे का, तो ये देखेंगे तो इसका 52 हाई और 52 लो देख लीजिए। इसका 52 हाई है एक सौ तीन रुपये और 52 लो है 43.6 पैसा। तो आप देखेंगे इसका, आप देखिए इसका रिजल्ट का इम्पैक्ट, तो उस दिन ही आपको फ्राइडे के दिन one point one eleven percent positive territory में बंद हुआ और कितना क्लोज होगा वो देखते। देखिए ये फ्राइडे के दिन डेली चार्ट मैंने ओपन कर रखा। फ्राइडे के देखिए पहले हम वीकली चार्ट देखते हैं इसका, तो वीकली चार्ट पे देखिए एक अलग ही इंडिकेशन के अंदर है। देखिए यहाँ पे जो एक हैमर कैंडल बनी है और यहाँ पे देखिए स्लाइटली ये क्रॉस मूविंग हो रही है। यहाँ पे 21 डेज, 21 डेज की क्रॉस मूविंग करेगी 7 डेज की, तो यहाँ पे और तेजी देखने को एम एस सी डी पे देखिए ब्रेकआउट दिख रहा है, आर एस आई भी हमारा 60 के अबव चल रहा है इस टाइम पे, 55 के आसपास है। अब चलते हैं हम डेली चार्ट पे, तो डेली चार्ट पे एक अलग इंडिकेशन देखने को मिल रहा है हमारे को। देखिए एक पैटर्न दिख रहा है हमारे को, इसको बोलते हैं कप विथ हैंडल। ये देखिए कप विथ हैंडल बन रहा है प्रॉपर तरीके से। तो डेली चार्ट पे एक इंडिकेशन दिख रहा है, तो डेली चार्ट पे एक देखिए क्रॉस मूविंग होगी कल के दिन। देखिए कल के दिन क्या होगा, 21 डेज की एवरेज मूव आप 150 डेज की एवरेज मूव को क्रॉस मूव करेगी, तो कल के दिन एक क्रॉस मूविंग देखने को मिलेगी। और फ्राइडे के दिन यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर कैंडल बंद हुई थी, ज़्यादा शेडो नहीं बनी थी बट हैमर कैंडल बनी है, इसका मतलब तेजी को दमखम देखिए और अपर से अपर साइड की ही तरफ क्लोज हुई है। तो यहाँ से क्या रहेंगे हम लोग 79 के स्टॉप लॉस अभी भी इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। देखिए कल थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग हुई तो होगी लाजमी है, बट यहाँ से अब मुझे लगता है ये अपना 52 हाई तोड़ेगा, यहाँ से जल्दी आपको नब्बे रुपये तक के लेवल पर आपको जल्दी दिखेगा यहाँ से ये, ठीक है नहीं, यहाँ से जल्दी आपको 90 के लेवल दिखेंगे। 10 दिन के अंदर आपको 90 तक के लेवल आपको ईजी तरीके से दिखा देगा, क्योंकि एक तो यहाँ पे 21 डेज की एवरेज मूव क्रॉस करेगी 150 डेज की एवरेज मूव को, और दूसरा दूसरा यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। ये देखिए आर एस आई देखिए एक तरफ से अप ट्रेंडिंग चले 51 के अबव चल रही है, और एम एस सी डी पे भी आप क्रॉस मूविंग देखने को देखने को मिलेगी। यहाँ पे राउंडिंग पैटर्न बन चुका है, कप विद हैंडल का पैटर्न भी बन रहा है, तो तेजी को दमखम दिखाएगा और रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो 79 के स्टॉप लॉस रखी है, तो पहला टारगेट अपना 85 का, दूसरा टारगेट नब्बे रुपये का। इन दो टारगेट के बाय करिए, पेशेंस होल्ड रखिए। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.